जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं ICC women's ODI world cup के जो मुकाबले खेले जाएंगे England women versus India women के बीच में, इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे फैंटेसी टीम को लेके। पिछले ईयर की चैंपियन मीन्स पिछले बार की चैंपियन जो टीम थी इंग्लैंड वोमेन, वो हो चुकी है वर्ल्ड कप से बाहर। इनके लिए एक बहुत बड़ी सैड न्यूज़ है। और इंडिया वोमेन दोस्तों लाजवाब फॉर्म से गुजर रही है। फिर भी अगर आप मुझसे पूछोगे विनिंग परसेंटेज ज़्यादा किसके हैं, तो मैं यहाँ पे इंग्लैंड वोमेन को एज दूंगा और इसके विनिंग चांसेस मैं बोलूँगा तकरीबन मुझे नज़र आ रहे हैं 65% के आसपास। वहीं अगर हम बात करेंगे इंडिया वोमेन को लेकर तो इनके विनिंग चांसेस मुझे 35% के आसपास है। एक बात और है कि इस टीम में हम जो भी बदलाव करेंगे, फाइनल वगैरह जो भी न्यूज़ निकल के आएंगी, उसके बाद हम जो भी कॉल लेंगे उसका अपडेट्स आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम कर लेना है। इसी वीडियो के चले जाने हैं कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिख जाएगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा, जहां पे हम लोगों ने रिसेंटली 100 के क्रॉस किया हुआ है। ठीक है, अब आइए हम बात करते हैं दोनों टीम का पॉइंट्स टेबल पे पोजीशन क्या है। तो अगर हम पॉइंट्स टेबल के ऊपर ध्यान देंगे तो आपको दिखेंगे यहाँ पे इंडिया वोमेन नंबर 3 पे 3 में से 2 मैच विन किए हैं। वहीं अगर हम बात करेंगे इंग्लैंड वोमेन को लेके तो सेकंड लास्ट पोजीशन पे इंग्लैंड वोमेन यहाँ पे स्टिक है। अगर हम बात करेंगे प्लेइंग 11 को लेके तो आपको प्लेइंग 11 में कोई बड़ी चेंजेस तो नजर आएंगे नहीं, लेकिन ये बे ओवल का मैदान है जहां पे आप एक बात को याद रखना कि ठीक ठाक रन यहाँ पे बनते हैं। अगर यूज्ड पिच मिला तो उसको लेके मैं अपडेट्स टेलीग्राम पे दे दूंगा, क्योंकि यूज्ड पिच मिलने के बाद बिल्कुल जो गेम सिनेरियो है वो बदल जाता है, स्पिनर वहाँ पे फिर अच्छे खासे काम कर जाते हैं। अगर हम बात करेंगे इंग्लैंड वोमेन ने जो लास्ट मैच खेला था वहाँ पे उनका प्रदर्शन कैसा रहा था तो आपके सामने है। वहाँ पे बेमोंट 62 की थी, डेनियल वाइट को वहाँ पे ओपन करने का मौका मिला था और 3 रन की थी, हैदर नाइट 9 रन की थी, नटाली स्कीवर 16 run, Amy Jones 53 run, Sophie Dunkley 26, Katherine Brunt 17, Kate Cross 6 run, Ecclestone 15, सी डीन 6 रन, अन्य स्वरूप सोले यहाँ पे 2 रन की थी। गेंदबाजी में अगर बात कर लेंगे तो कैथरीन ब्रंट बिल्कुल यहाँ पे कामयाब नहीं रही थी, श्रव सोले को 2 विकेट मिला हुआ था और डेथ में गेंदबाजी करने आई थी। इसके अलावा कैटे क्रॉस पिछले 2 सीरीज की हाईएस्ट विकेट टेकर में से एक गेंदबाज, 8 ओवर 40 रन 1 विकेट, एक्लिस्टन 10 ओवर 23 रन 1 विकेट, नटाली स्कीवर 4.2 बॉल 21 रन 1 विकेट, सीडीन 6 ओवर 33 रन 1 विकेट, हैदर नेट 3 ओवर 19 run 0 wicket. Death bowling को बात कर लेके बात कर ले तो मोस्ट प्रोबेबली आपको दिखेंगे कैथरीन ब्रंट, सोफिया एक्लिस्टन और नटाली स्कीवर, लेकिन टीम को अगर जरूरत पड़ी तो अन्य श्रबसोले भी डेथ में आकर गेंदबाजी कर सकती है। बात करेंगे इंडिया वोमेन का लास्ट मैच को लेके तो उनका सामना हुआ था वेस्ट इंडीज वोमेन के साथ। वहां पे पहले बल्लेबाजी किए थे इंडिया वोमेन, जहां खड़ा कर दिए थे 123 रन, जिसमें स्मृति मंधाना सॉरी 317 रन, जिसमें स्मृति मंधाना ने किए थे 123 रन 119 बॉल में 13 चौका 2 छक्का।
और भाटिया ने थर्टी वन की वजह छह चौका के साथ मिताली राज पाँच, दीप्ति शर्मा पंद्रह, हरमनप्रीत कौर एक सौ नौ रन। मिताली राज के बल्ले से मुझे लग रहा है कि बहुत जल्द आप एक बड़ा नॉक देख सकते हो, क्योंकि इनके पास जो है वो अगर आप ये वर्ल्ड कप से पहले जाओगे तो लास्ट के आठ मैच में से छः पचास दर्ज था। ये वर्ल्ड कप में इनके बल्ले से अभी तक कुछ भी खास आया नहीं है। बात करेंगे इसके अलावा ऋचा घोष को लेकर पाँच की थी, पूजा दस, गोस्वामी दो, स्नेह राणा दो और मेघा सिंह यहाँ मेघना सिंह एक रन की थी। बात करेंगे गेंदबाजी में तो आपको यहाँ पर गेंदबाजी में झूलन गोस्वामी दिखेंगे छः ओवर तैंतालीस रन एक विकेट, मेघना सिंह छः ओवर सत्ताईस रन दो विकेट, दीप्ति शर्मा सात में चौबीस रन जीरो विकेट, राजेश्वरी गायकवाड़ दस ओवर चौबीस रन एक विकेट, पूजा दो ओवर इक्कीस रन एक विकेट, स्नेह राणा दस ओवर बाईस रन तीन विकेट। अब देखिए एक बात ध्यान रखिएगा आप लोग कि पिछले मैच में था यूज्ड विकेट, इसलिए स्नेह राणा ने दस ओवर डाली थी और यहाँ पे दीप्ति शर्मा को भी अच्छा खासा स्पेल मिल रहा था। दीप्ति शर्मा तो नॉर्मली आपको डालते नजर आएंगे ही, लेकिन स्नेह राणा का स्पेल ऊपर नीचे हो सकता है। रीजन क्या है ना कि अगर यूज्ड पिच नहीं रहा तो पूजा वस्त्रावकर अपना आठ से दस ओवर का स्पेल डाल सकती है। अब आइए हम बात करते हैं दोनों टीम जब लास्ट टाइम आमने सामने आए थे तो वहाँ पर दोनों टीम का प्रदर्शन कैसा रहा था। उससे पहले हम कुछ बड़े स्टेट्स को देख लेते हैं। टैमी बेमोंट का अगर लेकर बात कर लेंगे तो लास्ट के 10 मैच में तीन सौ बहत्तर रन की थी की है और सैंतीस पॉइंट बीस का एवरेज है। स्ट्राइक रेट उनहत्तर के आसपास का इनका है। नटाली स्कीवर नौ मैच में दो सौ सतहत्तर रन, चौंतीस पॉइंट तिरसठ का एवरेज और सेवेंटी सिक्स के आसपास का स्ट्राइक रेट है। मानधना को लेकर बात कर लेंगे तो लास्ट के सात मैच में तीन सौ तिहत्तर रन है, तिरपन पॉइंट उनतीस का बैटिंग एवरेज है, छियासी का स्ट्राइक रेट है। मिताली राज को लेकर बात कर लेंगे, लास्ट के दस मैच में तीन सौ एक रन है और एवरेज के ऊपर ध्यान दीजिएगा लगभग अड़तीस का, जहां पे लास्ट के तीन मैच में इन्होंने कुछ भी नहीं किया, उसके बावजूद अगर ये एवरेज मेंटेन की है तो आपको वो स्टेट्स याद ही होगा जो मैंने आपको बोला। वर्ल्ड कप से पहले मैडम जी का आठ मैच में छः अर्धशतक था। स्ट्राइक रेट थोड़ा सा इनका कम रहता है हमेशा से। कैटेक्रॉस लास्ट के आठ मैच में बारह विकेट लिए, इकोनॉमी चार पॉइंट अस्सी का और स्ट्राइक रेट पैंतीस का है। एक्लिस्टोन को लेकर बात कर लेंगे, लास्ट के दस मैच में दस विकेट है, जहां पे तीन पॉइंट उनचास का इकोनॉमी है और इनका स्ट्राइक रेट आजकल बहुत ही बुरा है। रीजन क्या है कि सामने वाले जो टीम होती है वो एक्लिस्टोन को अच्छे से खेल जाती है, इनके ओवर में ज़्यादा रन नहीं करती है। यही एक रीजन है कि इनका इकोनॉमी सिर्फ साढ़े तीन का है और प्रत्येक अंठावन बॉल में जाके ये विकेट लेती है। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे राजेश्वरी गायकवाड़ नौ मैच में तेरह विकेट, चार पॉइंट चौवालीस का इकोनॉमी, सैंतीस का स्ट्राइक रेट। इसका मतलब आप ये समझ लीजिए प्रत्येक सैंतीसवां बॉल में जाके ये विकेट लेती है। उसके बाद झूलन गोस्वामी आठ मैच में तेरह विकेट लिए हैं और इनका इकोनॉमी चार चौहत्तर का है, स्ट्राइक रेट बत्तीस का है। अगर हम बात कर लेंगे लास्ट पांच बैटल को लेके तो दो हज़ार इक्कीस में दो बैटल हुआ था, उसके बाद दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस में तीन बैटल हुआ था और दो हज़ार उन्नीस में दो बैटल हुआ था, जिसमें से इंडिया टीम दो मैच जीती है और यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन की टीम तीन मैच विन की है। आइए सबसे लास्ट मैच हम देखते हैं दो हज़ार इक्कीस में जो खेला गया था, कब यहाँ पे थर्ड ओडीआई जो खेला गया था तीन जुलाई को, उसमें देखते हैं क्या हुआ था। तो पहले बल्लेबाजी करते इंग्लैंड वुमेन खड़े किए थे दो सौ उन्नीस रन, जहाँ पे हैदर नाइट फोर्टी सिक्स की थी, विनफील्ड थर्टी सिक्स, नटाली स्कीवर उन्नीस, एमी जोन्स सत्रह, डंकले ट्वेंटी एट, ब्रंट छः, अक्लिस्टो नौ रन, सारा ग्लेन छः, अन्य सरफ सोलह एक, कैटेक्रॉस सोलह रन।
तो वहाँ देखिएगा आप लोग, तो वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा झूलन गोस्वामी नौ ओवर इकतीस रन एक विकेट। शिखा पांडे वहाँ पे खेल रही थी, यहाँ पे वर्ल्ड कप में नहीं खेल रहे हैं। दीप्ति शर्मा को तीन विकेट मिला था, पूनम यादव को भी वहाँ पे एक विकेट मिला था, स्नेह राणा एक विकेट, कौर को भी वहाँ पे एक विकेट मिला हुआ था। बात करेंगे बल्लेबाजी में तो इंडियन बैटिंग जो लाइनअप थी वो कुछ ऐसी थी जहाँ पे शेफाली वर्मा खेल रही थी, उन्होंने उन्नीस रन की थी वहाँ पे। इसके अलावा स्मृति मंधाना उन्होंने उनचास रन। मेरे को सबसे बुरा लगा जमीमा रॉड्रिगेज को इंडिया टीम ने बैक नहीं की वर्ल्ड कप में, सबसे बुरा था मेरे लिए ये। तगड़ी प्लेयर है, हाई पोटेंशियल है, मालूम नहीं क्यों इंडिया टीम इनको ड्रॉप कर दिए। मिताली राज 75 की थी उस मैच में, कौर 16 रन, दीप्ति शर्मा अठारह, स्नेह राणा 24, झूलन गोस्वामी एक रन। गेंदबाजी में आपके सामने स्टेट्स है जहाँ पे एक्लिस्टोन को दो विकेट मिला था, बाकी गेंदबाज एक एक विकेट लेते जिसमें कैटे क्रॉस, सारा ग्लेन, नटाली स्कीवर और हैदर नेट शामिल थी। इससे पहले वाले मैच में जाओगे तो वहाँ देखिए क्या हुआ था, वहाँ पे इंडिया टीम के ऊपर गई थी फेंटी और हार झेलनी पड़ी थी, जहाँ पे इंग्लैंड वुमेन ने पाँच विकेट से मैच को निकाल लिया था। जहां अगर आप ध्यान से देखोगे तो मंधाना ने किए थे बाईस रन, शेफाली वर्मा चौवालीस और यहाँ पे जमीमा रॉड्रिगेज आठ, मिताली राज के ऊपर ध्यान दीजिएगा फिर से 59 की थी, कौर उन्नीस रन, दीप्ति शर्मा पाँच, स्नेह राणा पाँच, भाटिया दो, शिखा पांडे दो, झूलन गोस्वामी उन्नीस, पूनम यादव दस रन। गेंदबाजी में ब्रंट को यहाँ भी कामयाबी नहीं, नहीं मिला था, एक्लिस्टन तीन और कैटेक्रॉस पाँच, साथ में नटाली स्कीवर को एक विकेट मिला हुआ था। इंडिया 221 रन जो किए थे उसके जवाब में इंग्लैंड वुमेन ने पाँच विकेट पे लक्ष्य को हासिल कर लिए, जहां पे विनफील्ड 42, बिमोंड 10, हैदर नेट 10, नटाली स्कीवर 19, Amy Jones 28, Sophie Dunkley 73, Catherine Brunt 33 की थी। इंडिया की तरफ से पूनम यादव दो विकेट ली थी, दीप्ति शर्मा को कामयाबी नहीं मिला था, शिखा पांडे एक, झूलन एक और स्नेह राणा ने भी एक विकेट लिया हुआ था। अब इससे पहले अगर हम बात कर लेंगे इससे पहले वाले मैच में हुआ क्या था, तो आप लोग वहां पे भी देखिएगा कैटे क्रॉस का अच्छा खासा प्रदर्शन। इंग्लैंड वुमेन उस मैच को भी आठ विकेट से निकाल ली थी, जहां पे स्मृति मंधाना दस की थी, उसके अलावा शेफाली वर्मा पंद्रह, पूनम राउत बत्तीस। मिताली राज के ऊपर आप फिर से ध्यान दीजिए। अब देखो वर्ल्ड कप से पहले वाले सिनेरियो में आप जाओगे तो भाई साहब इनके बल्ले से आग निकल रहा था, वर्ल्ड कप में आके भाई साहब पानी बन चुका है वो आग। तो मैं चाहूँगा कि मिताली दी जो है वो और बेहतर खेले और हम लोगों को एक बेहतरीन मैच यहाँ से इंडिया वुमेन को निकालते हुए नजर आए। हरमनप्रीत कौर एक, दीप्ति शर्मा तीस, पूजा पंद्रह, तानिया भाटिया सात, शिखा पांडे तीन, झूलन गोस्वामी एक रन। गेंदबाजी में कैथरीन को दो विकेट मिला हुआ था, अन्या श्रबसोले को दो विकेट मिला हुआ था, कैटे क्रॉस को एक, एक्लिस्टन को तीन विकेट मिला हुआ था। बल्लेबाजी में नटाली स्कीवर 74 और टैमी बेमोंट की थी 87 रन और गेंदबाजी में इंडिया की तरफ से किसी ने कुछ खास गेंदबाजी किया नहीं था। झूलन गोस्वामी को एक विकेट मिला था और एकता बिष्ट को एक विकेट। आइए फटाफट हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके। विकेट कीपर सेक्शन में बात कर लेंगे, आपके पास दो ऑप्शन है, ऋचा घोष और यहाँ पे एमी एलन जोन्स। पिछले मैच में ऋचा घोष इंजर्ड हो गई थी, अब कंफर्म नहीं है कि वो फिट हुई है कि नहीं हुई है। अगर वो फिट नहीं होती तब को तानिया भाटिया उनकी जगह पे खेलते नजर आ सकती है। फिलहाल मैंने अपनी टीम में एलन जोन्स को लिया हुआ है। बात करेंगे बैटिंग में टैमी ब्यूमोंट, हैदर नाइट और स्मृति मंधाना, बिल्कुल तीन आपके टीम में होना ही चाहिए। इसके अलावा जिस तरीके से हरमनप्रीत कौर ने लास्ट के दो मैच में इनिंग खेली है, आपके लिए एक अच्छी खासी पिक बन जाती है। उसके अलावा अगर आप रिस्क लेना चाहते हो और टैलेंट को बैक करना चाहते हो तो वाई भाटिया अच्छी खासी टैलेंटेड प्लेयर, आप इसको बैक कर सकते हो। मिताली राज का मैंने आपको स्टेट्स दिखा दिया है। जब भी लास्ट के तीन मैच में दोनों टीम का आमना सामना हुआ तो 50 प्लस का स्कोर की है, आप लोग इनको भी बैक कर सकते हो। साथ में डेनियल वाइट काफ़ी तगड़ी और एक कहते हैं ना कि अपने दिन में सेंचुरी लगाने लायक वाली प्लेयर है और काफ़ी टैलेंट भरा हुआ है। बैटिंग एवरेज भी ठीक ठाक है, स्ट्राइक रेट भी अच्छा रहता है और ओपन जब करती है तो दूसरे लेवल की बल्लेबाज बन जाती है। आप लोग इनको ज़रूर ट्राई करके चल सकते हो। इसके अलावा मुझे यहाँ पे कोई तगड़ी पिक नज़र नहीं आ रही है। अगर टीम इंडिया शेफाली वर्मा को बैक करे तो आप लोग मिनी जी एल जी एल में उनके ऊपर ध्यान दीजिएगा। अगर हम बात करेंगे ऑलराउंडर में Natalie Sciver, Katherine Brunt, Deepti Sharma, मैंने तीनों को बैक किया हुआ है। इसके अलावा स्नेह राणा आपके लिए अच्छी खासी पिक बन सकती है। बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों में आपको पॉइंट देंगी। अब बॉलिंग में कंफर्म नहीं है कि यूज पिच अगर नहीं मिलेगा तो ज़्यादा उम्मीद मत कीजिएगा, लेकिन बैटिंग में आपको ठीक ठाक पॉइंट दे सकती है। बात करेंगे यहाँ पे बॉलिंग में तो मैंने एक्लिस्टोन को लिया हुआ है, राजेश्वरी गायकवाड़ को लिया लिया हुआ है। उसके अलावा मैंने पूजा वस्त्रावकर को बैक किया हुआ है, साथ में मैंने यहाँ पे कैटे क्रॉस को लिया हुआ है। अब देखिए कैटे क्रॉस और पूजा वस्त्रावकर, इस दोनों को लेकर मैं डिसीजन लूंगा आफ्टर लाइनअप और जब पिच रिपोर्ट आएगी उसके बाद, क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूँ पिच रिपोर्ट इस मैच में बहुत ज़्यादा मायने रखने वाली है। इसके अलावा आप लोग अन्य सदफ सोले को ट्राई कर सकते हो और मिनी जीएल जीएल में आप लोग मेघना सिंह को ट्राई कर सकते हो। और अगर यूज्ड पिच मिलती है और इंग्लैंड वुमेन सी डीन को फिर से खिलवाती है तो आप लोग वहां पे उनको ट्राई करके चल सकते हो। इंग्लैंड वुमेन की टीम ऑलरेडी टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी है, तो ये टीम में कुछ भी अनएक्सपेक्टेड चेंजेस कर सकती है। बात करेंगे टीम प्रीव्यू को लेके तो मैंने विकेट के पीछे एलन जोन्स को लिया, फिर बैटिंग में Tammy Beaumont, Heather Knight, Smriti Mandhana को लिया हुआ है। ऑलराउंडर से Natalie Sciver, Katherine Brunt, Deepti Sharma को लिया हुआ है। बॉलिंग में एक्लिस्टन, पूजा वस्त्रावकर, राजेश्वरी गायकवाड़ और कैटे क्रॉस को लिया हुआ है। बात आती है कैप्टन वीसी को लेके, तो कैप्टन वीसी यहाँ पे आप वैसा खुद के कॉल ले सकते हो। मैंने फिलहाल स्मॉल लीग में इसको और इसको तरजीह दिया, मीन्स नटाली स्कीवर को और दीप्ति शर्मा को। इसके अलावा आप लोग बॉलिंग में सभी ऐसे हैं जिसको आप ट्राई कर सकते हो। इसके साथ हैदर नाइट ने भी अब तीन से लेकर पाँच ओवर डालने लगी है, इसको भी ट्राई करके चल सकते हो आप लोग। प्लस वन डाउन बल्लेबाजी देंगी। स्मृति मंधाना, टैमी ब्यूमोंट बैटिंग में तगड़ी फॉर्म में है, इसको आप लोग कैप्टन वीसी ट्राई कर सकते हो। और अगर इंग्लैंड की पहले गेंदबाजी आए तो आप लोग कैथरीन ब्रंट को भी कैप्टन वीसी के रूप में तरजीह दे सकते हो। अब मैं अपने टीम में कैप्टनसी दे देता हूँ यहाँ पे नटाली स्कीवर को और वीसी देता हूँ दीप्ति शर्मा को। बाकी देखेंगे आफ्टर टॉस जो भी चेंजेस होंगे वो मैं हम लोग वहाँ पे देख लेंगे। बाकी उम्मीद करते हैं ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और कमेंट सेक्शन में जाके आप लोग अपना कैप्टन वीसी वाला पिक जरूर बताइएगा और कमेंट सेक्शन में दोस्तों सपोर्ट अपना जरूर बनाइएगा।